नमस्कार दोस्तों, सो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शासन द्वारा एनएचएम के अंतर्गत एक बार फिर से वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। इसमें staff nurse की पोस्ट के लिए भर्ती विज्ञापन यहाँ पे आ चुका है। कुल मिला के 177 पद यहाँ पे रहेंगे। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे 177 है। इसमें BSC नर्सिंग या फिर GNM कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मेल और फीमेल कहने वाली बात है, महिला और पुरुष दोनों यहाँ पे आवेदन करें। मात्र एक छोटा सा इंटरव्यू आपका यहाँ पे लिया जाएगा और इंटरव्यू के माध्यम से ज्वाइनिंग आपको यहाँ पे दे दी जाएगी। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई हैं, हेडिंग आप सभी लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं। लिखा हुआ है कार्यालय अधिशास्ता नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज जबलपुर। तो कहने वाली बात है, जबलपुर मेडिकल कॉलेज द्वारा staff nurse की पोस्ट के लिए भर्ती विज्ञापन सूचना आपको यहाँ पर दी जा रही है और 7 मई 2021 को ये जानकारी अभी हाल ही में ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको यहाँ पे दे दी गई। पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करेंगे। सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक करें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की staff nurse की हर एक वैकेंसी की जानकारी हम आपको यहाँ पे लेकर आ रहे हैं। सबसे पहले और सबसे तेज ये जो इन्फॉर्मेशन है एकमात्र हमारे यूट्यूब चैनल द्वारा आपको यहाँ पे मिल रही है। लाइक जरूर करें और MP STAFF NURSE की आगे की वैकेंसीज की जानकारी के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें और MP STAFF NURSE की आगे की वैकेंसीज की जानकारी इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और बढ़ जाते हैं अपनी इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहले आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ, जितनी भी वैकेंसीज यहाँ पर जो निकाली गई हैं मध्य प्रदेश एनएचएम के अंतर्गत हैं और कोविड नाइन्टीन महामारी के रोकथाम हेतु ये वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ की गई। और पोस्ट का नाम आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, staff nurse की पोस्ट यहाँ पे रहेंगी। कुल मिला के एक सौ सतहत्तर, one seventy seven number vacancy यहाँ पे रहेंगी। और देख सकते हैं इसके आगे यहाँ पे लिखा हुआ है अस्थायी टेम्परेरी बेसिस पे एनएचएम के अंतर्गत आप लोगों को बीस हज़ार रुपये पर मंथ बेसिस पे सैलरी आपको यहाँ पे दी जाएगी। और दोस्तों इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस इस डेट तक के लिए आप लोग मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग के लिए आप लोग यहाँ पे कार्य करेंगे और इसके लिए आप लोगों को यहाँ पे इंटरव्यू में शामिल होना है। और लिखा हुआ है कार्य दिवस में प्रातः साढ़े दस बजे से साढ़े बारह बजे तक कार्यालय नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज में उपस्थित होकर वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से आप लोग यहाँ पे पदभार ग्रहण यहाँ पे कर सकते हैं।
तो दोस्तों जब तक ये वैकेंसीज यहाँ पे पूरी तरीके से फिल यहाँ पे नहीं हो जाती, आप लोग जो है कभी भी अपना यहाँ पे इंटरव्यू दे सकते हैं। और जो भी इंटरव्यू के टाइमिंग आपको यहाँ पे दिए जा रहे हैं कार्य दिवस में, तो आप लोगों को साढ़े दस बजे से साढ़े बारह बजे के बीच आप लोग कहाँ पे जाएंगे इंटरव्यू के लिए, कार्यालय नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज, यहाँ पे आप लोग उपस्थित होंगे। आप लोगों को यहाँ पे प्रेजेंट होना है और वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से आप लोगों को यहाँ पे ज्वाइनिंग यहाँ पे दे दी जाएगी। अब दोस्तों देखिए क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। लिखा हुआ है उक्त staff nurse के अस्थायी पद हेतु BSC नर्सिंग या फिर GNM उत्तीर्ण एवं नर्सिंग काउंसिल में पंजीकृत योग्य उम्मीदवार निर्धारित प्रारूप में संकलन सूची अनुसार दस्तावेज संकलन आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया है कि सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज से पास आउट कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे या फिर प्राइवेट कॉलेज से पास आउट कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। दोनों यहाँ पे आवेदन करें, चाहे आप लोग यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज से पास आउट हो BSC नर्सिंग या फिर GNM का डिप्लोमा, या फिर आप लोग प्राइवेट कॉलेज से पास आउट हो BSC नर्सिंग की डिग्री या फिर GNM का डिप्लोमा, बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं। और BSC नर्सिंग या फिर GNM के साथ साथ आप लोगों को यहाँ पे जो लिखा हुआ है मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल में आप लोगों को यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी आपको यहाँ पे चाहिए। और आप लोगों को नीचे की तरफ सूची दी गई है, लिस्ट आपको यहाँ पे दे दी गई। आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स जो है दस्तावेज संकलन करने होंगे अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। और आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा। वैसे जो एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रारूप है इसी के नीचे आपको यहाँ पे ये दे दिया गया। तो ये एप्लीकेशन फॉर्म है और इसमें आप लोगों को अपनी जानकारी प्रोवाइड करानी है। फोटोग्राफ आप लोग अपने यहाँ पे उपलब्ध कराएंगे स्वप्रमाणित, तो आप लोगों को सेल्फ अटेस्ट करके अपना फोटोग्राफ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करानी है। और जो भी आपका फोटोग्राफ है सेल्फ अटेस्टेड हो, आधा सिग्नेचर आपके फोटोग्राफ पे होगा और आधा सिग्नेचर जो है आपके फोटोग्राफ से बाहर यहाँ पे रहेगा। इसके बाद आपको आपकी post का नाम, तो पद का नाम आप लोग यहाँ पे लिखेंगे, तो staff nurse की post है तो ये आपको इसमें यहाँ पे दर्ज करना है। फिर इसके बाद आपको अपना नाम, तो जो भी दसवीं के कक्षा की मार्कशीट में आप लोगों का यहाँ पे नाम दर्ज है तो वही नाम आप लोग यहाँ पे लिखें। अपने पुरुष हैं तो पुरुष लिखेंगे और महिला है तो महिला लिखेंगे। पिता या फिर पति का नाम, तो आपको जो है पूरा नाम आपको यहाँ पे देख के फिल करना है। और जो भी आपका एड्रेस है, आपके शहर का नाम है, आपका फ़ोन नंबर है, आपका मोबाइल नंबर है, ईमेल आईडी, ये सारी जानकारी आप लोग यहाँ पे देंगे। और परमानेंट एड्रेस भी आपको यहाँ पे देना है। अगर दोनों पते यहाँ पे सेम हैं तो दोनों एक जैसे रखें और अलग-अलग हैं तो आप लोग जो है अलग-अलग अपना पता दे सकते हैं।
शहर का नाम, फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पे देनी है। अपने आधार कार्ड का नंबर और जो भी आपकी date of birth high school की परीक्षा की अंक सूची में है तो वही डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे इसमें फिल करनी है। कितनी आयु हो गई है, कितने वर्ष हो गए, कितने महीनों के हो गए और कितने दिनों के हो गए, ये सारी जानकारी आप लोगों को यहाँ पे फिल करनी है। मैरिड है तो विवाहित और अनमैरिड है तो अविवाहित आपको इसमें यहाँ पे दर्ज करना है और विवाह हो चुका है तो आपको अपने संतानों की संख्या भी इसमें आपको यहाँ पे लिखनी होगी। और यहाँ पे जो भी आपका मध्य प्रदेश राज्य का नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन नंबर है तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पे दर्ज करना है और उसकी डेट भी आपको यहाँ पे उपलब्ध आपको यहाँ पे करानी होगी। और BSC नर्सिंग है तो इस तरीके से आपको सही का निशान लगाना है और GNM का डिप्लोमा है तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे सही का निशान लगाएंगे। दोनों में से कोई ना कोई एक आपको यहाँ पे चुनना होगा। और इसके बाद आप लोगों को अपनी शैक्षणिक योग्यता, तो जो भी आपकी यहाँ पे क्वालिफिकेशन है, प्रमाण पत्र की अंक सूची आपको स्वप्रमाणित, तो दसवीं से लेकर आप लोगों का जो भी डिग्री है, आपका जो भी यहाँ पे डिप्लोमा है, आपको सारे सेमेस्टर्स की मार्कशीट सेल्फ अटेस्ट करके आपको संकलन करनी है, फोटोकॉपी का सेट प्रोवाइड कराना है। और यहाँ पे आप लोगों को एक एक करके जानकारी भी देनी होगी, कौन से संस्था से की है, कौन से वर्ष में आप लोगों ने उत्तीर्ण की है, विषय आपका क्या था और कितने में से कितने अंक आप लोगों ने यहाँ पे प्राप्त किए, कुल आपके यहाँ पे कितने अंक हैं और कितने अटैम्प्ट में आप लोगों ने ये परीक्षा यहाँ पे पास की। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग यहाँ पे प्रोवाइड कराएंगे। और लिखा हुआ है संकलन प्रमाण पत्रों की सूची, तो ये डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट आपको यहाँ पे दे दी गई है। आप लोगों को ये डॉक्यूमेंट्स अरेंज करने हैं, सेल्फ अटेस्ट करके आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको उपलब्ध कराने हैं। और लिखा हुआ है एनएचएम के मापदंड अनुसार बीस हज़ार रुपये प्रति माह में आप लोगों को इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक के लिए कार्य करने के लिए इच्छुक उम्मीदवार इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक कार्य दिवस में साढ़े दस बजे से साढ़े बारह बजे तक कार्यालय नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज में उपस्थित होकर इस आवेदन पत्र को भरकर दस्तावेज संकलन कर इंटरव्यू में आपको डायरेक्टली शामिल हो जाना है। तो जिस किसी भी दिन आप लोग जा रहे हैं अपना यहाँ पे इंटरव्यू देने, आप लोग सारे डॉक्यूमेंट्स और ये एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके ले जाएं। और यहाँ पे आपको अपना स्थान, आपकी दिनांक और आपका पूरा नाम और उसके ऊपर आपके हस्ताक्षर, सिग्नेचर, ये सारी जानकारी देनी होगी। और एक छोटा सा डिक्लेरेशन भी आपको यहाँ पे साइन करना है। ये सारी जानकारी आपके द्वारा जो दी जा रही है बिल्कुल सही है, कोई भी दिक्कत आती है तो आप इसके यहाँ पर स्वयं जिम्मेदार होंगे। तो इस बात का ये घोषणा पत्र है। और इसके बाद अंत में आप लोगों को आवेदक का पूरा नाम, तो जो भी आपका पूरा नाम है आप लोग यहाँ पे लिखेंगे और जो भी आपका सिग्नेचर है तो सिग्नेचर भी आप लोग यहाँ पे कर देंगे। तो दोस्तों पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की है और आप सभी लोग यहाँ पे इंटरव्यू में ज़रूर शामिल हो। मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज से पास आउट हो, चाहे आप लोग यहाँ पे प्राइवेट कॉलेज से पास आउट हो, तो भी आप लोग यहाँ पे इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं। और इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस इस डेट तक कभी भी आप लोग अपना यहाँ पे इंटरव्यू दे दें। डेट और टाइमिंग्स का आप लोग यहाँ पे याद रखें और जगह भी आपको यहाँ पे बता दी गई है। तो ये अपडेट आपको कैसा लगा जरूर बताएं और लाइक करें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। सबसे पहले और सबसे तेज ये जो जानकारी है एकमात्र हमारे यूट्यूब चैनल द्वारा आपको यहाँ पे मिल रही है। और एक और MP STAFF NURSE की वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलने वाली है। इसके लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें और मध्य प्रदेश staff nurse की आगे की वैकेंसीज की जानकारी इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.